नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रिया चंद और आप देख रहे हैं NPS Bulletin. आज 7 जून की बुलेटिन में हम पड़ताल करेंगे कि राजस्थान सरकार सभी शिक्षार्थियों को किस तरह के समान अवसर देने की कोशिश कर रही है। कोविड महामारी के चलते क्या महत्वपूर्ण कदम उठाया है दिल्ली विश्वविद्यालय ने? उत्तराखण्ड सरकार कहाँ और कितने स्वास्थ्य कल्याण केंद्र स्थापित करने की योजना बना रही है? आइए मिलकर करते हैं इन विषयों पर पड़ताल। संविधान मौलिक सिद्धांतों का एक ऐसा समूह है जिसके अनुसार किसी देश का शासन किया जाता है। भारतीय संविधान देश के सभी नागरिकों को कई तरह के अधिकार प्रदान करता है। प्रमुख छह हैं मूलभूत अधिकार। संविधान के मूलभूत अधिकारों में से एक अनुच्छेद 16 सार्वजनिक रोजगार के मामलों में अवसर की समानता का आश्वासन देता है और राज्य को धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान, निवास आदि के आधार पर किसी भी प्रकार के भेदभाव से रोकता है। देखते हैं कि राजस्थान सरकार ने शिक्षार्थियों को किस तरह के समान अवसर देने की योजना बनाई है। हमारे साथी प्रमोद कांडपाल और प्रथम मित्तल हमसे खबर साझा कर रहे हैं।
राजस्थान सरकार ने वंचित छात्रों को सिविल सेवाओं और व्यावसायिक पाठ्यक्रमों में प्रवेश परीक्षाओं की तैयारी में मदद करने के लिए मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना शुरू की है। राज्य के वित्त विभाग द्वारा जारी एक नोटिस में कहा गया है कि इसका उद्देश्य उन्हें समान अवसर देना है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ी जाति, अल्पसंख्यक और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के छात्र जिनकी वार्षिक पारिवारिक आय आठ लाख से कम है, वे इस योजना का लाभ उठा सकेंगे।
Rajasthan government has launched Chief Minister Anupriti Coaching Scheme to help underprivileged students prepare for entrance examinations to civil services and professional courses. The aim is to give them equal opportunity, said a circular issued by the State Finance Department. Students belonging to scheduled caste, scheduled tribe, other backward classes or OBC, extremely backward castes, minority and economically weaker sections with annual family income less than rupees 8 lakhs per annum will be able to avail the scheme.
अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएँ एक देश या राज्य के विकास के अहम कारकों में से एक है। लोगों के स्वस्थ होने से ही कोई राज्य प्रगति कर सकता है। साथ ही अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएँ लोगों का अधिकार भी है। जानते हैं कि उत्तराखंड में स्वास्थ्य सुविधाओं के सुधार के लिए क्या किया जा रहा है। साथ ही दिया एरी और दीपिका बोरा हमें इस बारे में बता रहे हैं।
भारत सरकार ने इस वित्त वर्ष उत्तराखंड की स्वास्थ्य सेवाओं को मजबूत करने और राज्य में महत्वपूर्ण सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवाओं के संचालन के लिए आठ सौ चौरानवे करोड़ रुपए का बजट जारी किया है। यह स्वास्थ्य विभाग के लिए अब तक जारी किया गया सबसे अधिक बजट है। वर्ष 2019-20 में राज्य को भारत सरकार द्वारा छः सौ बावन दशमलव चार नौ करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए थे। उत्तराखंड सरकार ने यह भी सूचित किया है कि राज्य में चार सौ इक्यावन स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र स्थापित किए जाएँगे। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय डायलिसिस कार्यक्रम के तहत पाँच नए डायलिसिस केंद्र स्थापित करने के लिए एक करोड़ रुपए के बजट को मंजूरी दी गई है। इन्हें बागेश्वर, चमोली, चंपावत, टिहरी और उत्तरकाशी जिले में स्थापित किया जाएगा।
The Government of India has released an amount of rupees 894 crore for strengthening of health services of Uttarakhand and operation of important public health services in the state for the current financial year. This is the highest budget allocated for the healthcare department so far. In the year 2019 and 2020, the state was sanctioned rupees 652.49 crore by the Government of India. At the same time, the Uttarakhand government has informed that 451 health and wellness centers will be established in the state. Under the Pradhan Mantri National Dialysis Program, a budget of rupees 1 crore has been approved for establishing 5 new dialysis centers. These will be established in Bageshwar, Chamoli, Champawat, Tehri and Uttarkashi district.
हमारी पृथ्वी करोड़ों जीव जंतुओं और वनस्पतियों का घर है। यह असीम धरती हम सभी को आसरा दिए हुए है। न जाने कितनी जैव विविधता से हम अभी भी अपरिचित हैं। हाल ही में तमिलनाडु में फूलदार पौधों की नई प्रजातियाँ खोजी गई हैं। इस बारे में हमारी साथी कृति और गुरप्रीत से सुनते हैं।
हाल ही में प्रकाशित flowering plants of Tamil Nadu a compendium नामक पुस्तक में यह शोध किया गया है कि पिछले तीन दशकों में तमिलनाडु की वनस्पतियों में फूलदार पौधों की कम से कम एक हज़ार उनचास नई प्रजातियों को जोड़ा गया है। यह पुस्तक जैव विविधता पर शोध करने वाले चेन्नई स्थित एक एनजीओ केयर अर्थ ट्रस्ट द्वारा तीन साल के शोध और डेटा संयोजन के बाद प्रकाशित की गई है। पुस्तक में संपूर्ण विवरण है, जिसमें नामकरण, फूलों के मौसम, पौधों के अलग अलग रूपों और तमिलनाडु में वितरित फूलदार पौधों के औषधीय और बागवानी महत्व व अन्य जानकारी शामिल हैं। वर्तमान में राज्य में जंगली और खेती या आक्रामक प्रजातियों सहित फूलदार पौधों की लगभग 6,723 प्रजातियाँ पाई जाती हैं।
In a book named Flowering Plants of Tamil Nadu, a Compendium, it is researched that at least 1049 new species of flowering plants have been added to the Tamil Nadu's flora in the past three decades. The book is published after three years of research and data collection by the Care Earth Trust, a Chennai-based biodiversity research organization. The book has exhaustive details including nomenclature, flowering season, plants' life form, and other information on medical and horticulture significance of flowering plants disturbed across Tamil Nadu. At present, there are nearly 6,723 species of flowering plants, including wild and cultivated or invasive species found in the
अब नज़र डालते हैं कोविड अपडेट्स पर और जानते हैं कि दिल्ली विश्वविद्यालय ने क्या महत्वपूर्ण कदम उठाया है। साथ ही प्रमोद कांडपाल और दीपिका बोरा खबर साझा कर रहे हैं।
दिल्ली विश्वविद्यालय ने उन छात्रों को पूर्ण शुल्क छूट देने की घोषणा की है, जिन्होंने कोरोना वायरस संक्रमण के कारण अपने माता पिता में से किसी एक या दोनों को खो दिया है। उन छात्रों को 100 प्रतिशत शुल्क छूट मिलेगी और उनसे परीक्षा शुल्क भी नहीं लिया जाएगा। यह सुविधा दिल्ली विश्वविद्यालय और इससे संबंधित सभी कॉलेजों में मिलेगी।
Delhi University has announced to provide a full fee waiver to students who lost one or both parents to the coronavirus infection. The students will get 100% fee waiver and they won't even be ch- charged an examination fee. This facility will also be extended to DU colleges through their respective governing bodies.
खेल संबंधित खबर साझा कर रहे हैं साथी प्रथम और गुरप्रीत।
नोवाक जोकोविच ने लिथुआनियाई रिकार्ड्स बेरेनिकस को हराकर मौजूदा फ्रेंच ओपन के चौथे दौर में प्रवेश किया है। वह अब लगातार बारहवें साल टूर्नामेंट में अंतिम सोलह में पहुँच गए हैं।
Novak Djokovic has entered the fourth round of the ongoing French Open after defeating Lithuanian Ricardas Berankis. The 34-year-old is now through to the last 16 in the tournament for a record 12th consecutive year.
कोरोना महामारी ने हमारे स्वास्थ्य कल्याण सिस्टम और सभी स्वास्थ्य योजनाओं पर प्रश्न चिन्ह लगा दिया है। यह समय है जब देश में अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएँ सभी के लिए उपलब्ध होना ज़रूरी है। लेकिन देश की बहुसंख्यक आबादी सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवाओं का लाभ नहीं उठा पा रही है। यह स्थिति ग्रामीण क्षेत्रों में भी गंभीर है। लोगों को प्राइवेट अस्पतालों के अत्यधिक खर्चे की मार झेलनी पड़ रही है। इस स्थिति को सोरित गुप्तो ने अपने कार्टून में कुछ ऐसे दर्शाया है। यह डाउन टू अर्थ में प्रकाशित हुआ था। आज के लिए बस इतना ही। और खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए NPS Bulletin में।